नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, एक सस्ता और आसान सा दिखने वाला चना हमारी सेहत के लिए कितना फ़ायदेमंद है, आज के इस वीडियो में हम यही जानने का प्रयास करेंगे। काले चने भुने हुए हो, अंकुरित हो या इसकी सब्जी बनाई गई हो, ये हर तरीके से सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसमें भरपूर मात्रा में carbohydrates, proteins, fibre, calcium, iron और विटामिन पाए जाते हैं। शरीर को सबसे ज़्यादा फ़ायदा अंकुरित काले चने खाने से होता है, क्योंकि अंकुरित चने chlorophyll, vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D और विटामिन के और फास्फोरस, पोटेशियम, मैग्नीशियम और मिनरल्स का एक अच्छा स्रोत होते हैं। साथ ही इसे खाने के लिए किसी प्रकार की कोई खास तैयारी नहीं करनी पड़ती। रात भर भिगोकर सुबह एक से दो मुट्ठी खाकर आपकी हेल्थ अच्छी हो सकती है। कब्ज से राहत मिलती है इसको खाने से। चने में मौजूद फाइबर की मात्रा पाचन के लिए बहुत ज़रूरी है। रात भर भिगोए हुए चने से पानी को अलग करके उसमें नमक, अदरक और जीरा मिक्स कर कर खाने से कब्ज जैसी समस्या से राहत मिलती है। साथ ही जिस पानी में चने को भिगोया गया था उस पानी को पीने से भी राहत मिलती है। लेकिन कब्ज दूर करने के लिए चने को छिलके के साथ ही खाना चाहिए। ये एनर्जी को भी बढ़ाता है। कहा तो यहाँ तक जाता है कि इंस्टेंट एनर्जी अगर चाहिए तो रात भर भिगोए हुए अंकुर चने में हल्का सा नमक, नींबू, अदरक के टुकड़े और काली मिर्च डालकर सुबह नाश्ते में खाएं। ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। आप चने का सत्तू भी खा सकते हैं, यह बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। गर्मियों में चने के सत्तू में नींबू और नमक मिलाकर पीने से शरीर को एनर्जी तो मिलती ही है, साथ ही भूख भी शांत होती है। पथरी की प्रॉब्लम को भी दूर करता है ये। दूषित पानी और खाने से आजकल किडनी और गॉल ब्लैडर में पथरी की समस्या आम हो गई है। हर दूसरे तीसरे आदमी के साथ स्टोन की समस्या हो रही है। इसके लिए रात भर भिगोए हुए काले चने में थोड़ी सी शहद की मात्रा मिलाकर खाएं। रोजाना इसके सेवन से स्टोन के होने की संभावना काफ़ी कम हो जाती है और अगर स्टोन है तो आसानी से निकल जाता है। इसके अलावा चने के सत्तू और आटे से मिलाकर बनी रोटी भी इस समस्या से राहत दिलाती है। काला चना शरीर की गंदगी को पूरी तरह से बाहर निकाल देता है। डायबिटीज से छुटकारा मिलता है इसको खाने से। एनीमिया की समस्या दूर होती है, बुखार में पसीना आने की समस्या दूर होती है और पुरुषों के लिए तो बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। हिचकी में राहत दिलाता है, जुकाम में आराम दिलाता है और मूत्र संबंधी रोग दूर होते हैं, त्वचा की रंगत को निखारता है। चना ताकतवर होने के साथ ही शरीर में एक्स्ट्रा ग्लूकोज की मात्रा को कम कर देता है, जो डायबिटीज़ के मरीजों के लिए कारगर है। लेकिन इसका सेवन सुबह सुबह खाली पेट ही करना चाहिए। चने का सत्तू डायबिटीज़ से बचाता है। एक से दो मुट्ठी चने का सेवन ब्लड शुगर की मात्रा को भी नियंत्रित करने में बहुत जल्द आराम पहुंचाता है।
शरीर में आयरन की कमी से होने वाली एनीमिया की समस्या को रोजाना चने खाकर दूर किया जा सकता है। चने में शहद मिलाकर खाना जल्द असरकारक होता है। आयरन से भरपूर चना एनीमिया की समस्या को काफ़ी हद तक कम कर देता है। चने में सत्ताईस फीसदी फास्फोरस और अट्ठाईस फीसदी आयरन होता है, जो न केवल नए ब्लड सेल्स को बनाता है बल्कि हीमोग्लोबिन को भी बढ़ाता है। हिचकी की समस्या से ज़्यादा परेशान है तो चने के पौधे के सूखे पत्तों का धूम्रपान उसको करने से हिचकी आनी बंद हो जाती है। साथ ही चना आंतों और इंटेस्टाइन की बीमारियों के लिए भी काफ़ी फायदेमंद है। बुखार में ज़्यादा पसीना आने पर भुने हुए चने को पीसकर उसमें अजवाइन मिलाएं, फिर इससे मालिश करें। ऐसा करने से पसीने की समस्या खत्म हो जाती है। भुने हुए चने का सेवन करने से बार बार पेशाब जाने की समस्या भी दूर होती है। साथ ही गुड़ व चना खाने से यूरिन से संबंधित किसी प्रकार की समस्या से राहत मिलती है। रोजाना भुने हुए चनों के सेवन से बवासीर ठीक हो जाती है। रात भर भिगोए हुए चने को चिबा चिबाकर खाना पुरुषों के लिए फ़ायदेमंद है। पुरुषों की कई प्रकार की बीमारी इससे ठीक हो जाती है और जल्द असर के लिए भीगे हुए चने के साथ दूध भी पिएं और भीगे हुए चने के पानी में शहद मिलाकर पीने से पुरुषत्व बढ़ता है। चना केवल हेल्थ के लिए नहीं बल्कि स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। चना खाकर चेहरे की रंगत को बढ़ाया जा सकता है। वैसे चने की फार्म बेसन को हल्दी के साथ मिलाकर चेहरे पर लगाएं तो बहुत फ़ायदा होगा। तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।